जय जिनेन्द्र बंधुओं, अभिनंदन है आप सभी का कार्यक्रम समस्या आपकी समाधान हमारा। दर्शकों, एक चीज होती है जो अक्सर हम सोचते हैं, बड़े प्यार से हम अपना आशियाना बनाते हैं कि उसमें हम रहेंगे, हमारा परिवार रहेगा और शांति से जीवन व्यतीत करेंगे। लेकिन क्या दिक्कत आती है कि वो शांति अचानक से अशांति में बदल जाती है। आज इस कार्यक्रम के माध्यम से जानेंगे और बताएंगे कि क्यों प्रॉब्लम्स जनरेट होना शुरू होता है एक दाम्पत्य जीवन में। बहुत सारी चर्चा करेंगे आज विषय पर, लेकिन सर्वप्रथम अभिनंदन करेंगे गुरुजी का। गुरुजी स्वागत है आपका, जय जिनेन्द्र।
बहुत बहुत धन्यवाद, जय जिनेन्द्र।
जी गुरुजी, अब जब हम ग्रहों की बात करते हैं, वास्तु की बात करते हैं, तो असंख्य चीजें हमारे दिमाग में आती हैं, लेकिन उनसे भी पहले हमारे जीवन में जो प्रॉब्लम्स तब शुरू हो जाती है जब शुरुआत झगड़े से हो जाती है।
हम्म,
घर में खुशियों के लिए ही तो हम वास्तु और ज्योतिष का सहारा लेते हैं, लेकिन फिर भी दिक्कतें आती रहती हैं। तो सीधे प्रश्न यही जानना चाहूंगी कि चाहे वो छोटा है, बड़ा है, गरीब है, अमीर है, लेकिन जब हस्बैंड वाइफ में यानी दाम्पत्य जीवन में समस्या आती है तो बाकी हर समस्या पीछे छूट जाती है।
बिल्कुल
तो ऐसा क्यों होता है कि एक जो प्यार से शुरुआत करते हैं अपने जीवन की, उसमें दिक्कत आने लग जाती है? क्यों जो ईगो बीच में कभी आनी नहीं चाहिए वो ईगो आनी शुरू हो जाती है? क्यों नतीजा यहां तक पहुंच जाता है छोटे-छोटे झगड़ों का कि मामला तलाक तक आ जाए? क्यों फैमिली प्लानिंग को लेके इश्यूज होता है, हस्बैंड रेडी है तो वाइफ नहीं, वाइफ रेडी है तो हस्बैंड नहीं, इतनी देरी हो जाती है कि जीवन भर संतान सुख से वो लोग वंचित रहते हैं।
वंचित रह जाते, बिल्कुल ठीक बात।
तो बहुत सारी ऐसी चीजें आ-, होती हैं एक हस्बैंड वाइफ के बीच में, क्यों होता है?
आ, बहुत बहुत धन्यवाद जी मैम, आपने बहुत बढ़िया प्रश्न मेरे सामने रख दिया है।
जी।
और मैं कई बार सोचता हूँ कि ये कारण क्या है। देखिए, इसके पीछे बहुत बड़ा कारण जो होता है वो कारण ये है, सेवन कुंडली में बारह भाव होते हैं। बारह भाव में जो सेवेंथ हाउस है, जो सातवां घर है, वो दाम्पत्य जीवन का होता है। लड़की की कुंडली में वह पति का स्थान होता है और लड़के की कुंडली में वही पत्नी का स्थान होता है। पति पत्नी का अगर कोई स्थान है तो वो सेवेंथ हाउस है। इनमें कुछ ग्रह ऐसे होते हैं जो रुकावटें लाते हैं। जैसे उदाहरण के लिए मैं आपके साथ शेयर करता हूं, जैसे मंगल, शनि, गुरु, और इसके अलावा राहु, ये ऐसे ग्रह होते हैं जब वहां पर पाप ग्रह भी इनको कहा जाता है, इनको अशुभ ग्रह भी कहा जाता है। तो ये सेवेंथ में आते हैं, तो जैसे मान लीजिए मंगल बैठा है तो कुंडली मांगलिक हो गई। अब इसमें एक बात को और समझना, अगर मान लीजिए उदाहरण के लिए किसी लड़के की कुंडली में मंगल है सेवेंथ का और लड़की की कुंडली में नहीं है, या मंगल के साथ राहु बैठा है एट्थ हाउस, एट्थ हाउस में, आठवें घर में, लड़के की कुंडली में या लड़की की कुंडली में, तो यह नियम से मान के चलिएगा वह दोनों जीवन भर साथ नहीं रह पाएंगे। आठवें घर में है तो एक्सीडेंट होगा, कोई बड़ी बीमारी होगी और मौत का कारण बनेगा। पत्नी की में है तो पत्नी मर जाएगी, पति के में तो पति की मृत्यु हो सकती है, या मृत्यु तुल्य कष्ट को पाएगा वो। दूसरी बात, अगर सेवेंथ हाउस में वही मंगल सूर्य के साथ बैठा है तो दोनों का ईगो टकराएगा। सेवेंथ हाउस में अगर लड़की का मंगल के साथ सूर्य बैठा है और लड़के का सूर्य जाकर के द्वादश में बैठा है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, ये निश्चित तौर पर आपको मानना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि उस समय लड़की का ईगो बहुत भारी होगा। छोटी छोटी बात पर वो अपने आप को बड़ा साबित करेगी, छोटी छोटी बात पर वो अपने आप को बहुत महत्वपूर्ण साबित करेगी, छोटी छोटी बात पर वो लड़के से ज्यादा बेहतर अपने आप को दिखाएगी। और ध्यान रखना, ये भारतीय परंपरा है, कभी भी कोई भी पुरुष ये नहीं चाहेगा कि पत्नी मेरे से श्रेष्ठ दिखे, पत्नी मेरे से ज्यादा श्रेष्ठ बने, पत्नी मेरे से ज्यादा होशियार दिखाई दे, ये कभी भी कोई पति नहीं चाहेगा। दूसरा कारण और मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा,
क्यों गुरुजी, ये तो फिर क्वेश्चन वाली बात हो जाती है कि क्यों, क्या उनके ग्रह हमेशा उच्च के ही होते हैं या आपने जो भाव बताया वहां पर उनका वो स्वामी वास करता है?
उस सप्तम भाव में कि ग्रह के हिसाब से अभी मैं बात, बात बता रहा हूं, अब आगे पत्नी की बात रखूंगा तब ये विषय आप पूछिएगा।
जी।
तो यहां पर मैं, मैं आपसे बात कर रहा था, देखिए हमेशा बोलते हैं ना बॉस ऑलवेज राइट, ऐसे ही हमेशा अगर पत्नी इस बात को मान ले कि पति मेरे से ठीक है, होशियार है, तो बात, लेकिन आज की लड़कियां पढ़ी लिखी हैं, पढ़े लिखे युग की है, तो वो हर बात का आर्गुमेंट करती हैं, हर बात पर प्रश्न पर प्रश्न करती हैं, और यही कारण है कि यहाँ पर बहुत सारी समस्याएं आती हैं।
यस।
अब हम जस्ट इसको विपरीत कर लेते हैं कि लड़की का सूर्य द्वादश का बैठा है और लड़के का मंगल के साथ सूर्य लग्न का है, तो वो हमेशा पत्नी को नीचा दिखाएगा, पत्नी कितनी भी होशियार हो, कितनी भी बुद्धिजीवी हो, कितनी भी श्रेष्ठ हो, वो उसको नीचे दिखाएगा। तो ये कारण होते हैं और यही कारण होते हैं सौ में से नब्बे प्रतिशत तलाक का कारण बनते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि कुंडली मिलाने जाओ। अभी मैं एक उदाहरण देता हूं आपको, मैं नाम नहीं लूंगा। एक हमारे अभिन्न मित्र का फोन आया कि भाई हमको एक कुंडली, लड़का लड़की पसंद आ गए, मेरी लड़की को लड़का पसंद आ गया है, हम लोग को लड़का पसंद आ गया, दोनों तरफ से राजी है, मियाँ बीबी राजी तो क्या करे काजी, तो अब वो तैयार हैं, शादी करना चाहते हैं, आप मुझे रास्ता बताएं, कुंडली मिला लीजिए। मैंने कहा भाई साहब मैं रायपुर में नहीं हूं और मैं वापस आऊंगा तभी संभव होगा, या फिर आप किसी और विद्वान से डिस्कस कर लीजिए। वो एक और विद्वान के पास गए, उन विद्वान ने कहा बहुत बढ़िया शादी कर लो, तैयार हो गए, इन लोगों ने तैयारी कर ली, शादी तैयारी हो गई। वो विद्वान ज्योतिष के प्रॉपर ज्ञानी नहीं थे, वो ऐसे ही शौकिया थे। शादी फिक्स हो गई, रोका हो गया, इंगेजमेंट हो गई। अब मेरे पास आए, उन्होंने कहा गुरुजी अब सब कुछ हो चुका है, अब आपको इनकी डेट निकालनी है शादी की। मैंने कहा भाई साहब ये शादी मत करो, एक साल के अंदर नियम से नियम से नियम से नियम से एक साल के अंदर यह तलाक हो जाएगा, भूल जाओ आप इस शादी को, मत करो। बोले, क्या बात करते हो, ऐसा कुछ नहीं। लड़का लड़की की सगाई हुए भी एक महीना नहीं हुआ, इतना प्यारा लड़का है कि इतना पैम्पर करता है हमारी लड़की को, आप सोच नहीं सकते हो। 99% लव मैरिज में यही गलती होती है, लड़की को लगता है कि कोई से पैम्पर करने वाला मिल जाए, जो ज्यादा उसे पैम्पर करेगा, लड़की बोलती है यस यही है मेरा, यही मुझे प्यार करता है। ध्यान रखना, शादी के पहले बोलते हैं सूर्यमुखी, शादी के जैसी हुई जब तक लव चल रहा था तू बिल्कुल चंद्रमुखी दिखती है, उसके बाद शादी हुई छह महीने के बाद एक बोलता तू सूर्यमुखी दिख रही, और एक साल के बाद बोलता तेरे जैसी ज्वालामुखी मैंने दूसरी नहीं देखी, और यहीं से लड़ाई चालू होती है। तो बोले नहीं साहब बहुत पैम्पर कर रहा है लड़का, शादी तो करेंगे हम, माने नहीं, शादी कर ली। मैंने मना किया, नहीं माने, और उसका परिणाम ये हुआ छह महीने के अंदर उनका तलाक हुआ, और छह महीने में तलाक होकर के बेटी घर में वापस। मैं एक बात आपसे निवेदन करना चाहूंगा, सेवेंथ हाउस बहुत खतरनाक स्थान है।
शादी के लिए। इसको देखना परम। अब अगर मैं, अब मैं दूसरी बात एक और कहना चाहूंगा, अगर ऐसी स्थिति बन गई, पति पत्नी के बीच में अगर क्लेश हो रहा है, पति पत्नी के बीच में झगड़ा हो रहा है, पत्नी पत्नी के बीच में लड़ाई हो रही है, तो एक काम करना चाहिए, सबसे बढ़िया काम, लड़की को पिंक कलर की शर्ट पहनना चाहिए, लड़के को व्हाइट कलर का शर्ट पहनना चाहिए और दोनों को बैठ करके एक स्थान पर घी का दिया जला करके डेली 26 बार भक्तांबर जी के 26वें काव्य को पूरी श्रद्धा के साथ, पूरी विश्वास के साथ, पूरी आस्था के साथ हाथ जोड़कर उसकी आराधना करना चाहिए। तुभ्यं नमः त्रिभुवनार्तिहराय नाथ, तुभ्यं नमः क्षितितलामल भूषणाय, तुभ्यं नमस्ते जगता परमेश्वराय, तुभ्यं नमो जिन भवो दधि शोषणाय। और अगर मान लो लड़का गलत संगत में पड़ गया तो तिल का, कई बार क्या होता है शादी के बाद लड़का या लड़की, शादी के पहले का कोई फ्रेंड था उससे अटैचमेंट हो गया, या फिर कोई गलत खोटी आदत में पड़ गया, कोई नशे में पड़ गया, तो ऐसी स्थिति में ग्रीन कलर के कपड़ा पहन के एक तिल के तेल का तीन मुखी दीपक जलाएं, तीन मुख का, तीन मुख का मतलब तीन बत्ती वाला दिया जलाएं और जला करके आपको पढ़ना है 22वां नंबर का, स्त्रीणाम सतानि सत सो जनयन्ति पुत्रान् नान्या स्वतम तदुपमं जननी प्रसूता सर्वाद्य सो ददति भानि सहस्ररश्मि प्राच्यवधिक जनयत स्फुरदन सुजालम। इस काव्य की आराधना करें 22 दिन तक, 22 बार रोज पढ़ें, तो इसका बहुत बड़ा कारण सही उसका कारण होगा। दूसरी बात मैं यहां पर जरूर कहना चाहूंगा, कई बार हमारा ईगो क्यों टकराता है, क्यों हर्ट होता है ईगो? पति ने गुस्से में पत्नी से कह दिया, मैं कई बार कहता हूं, अगर मान लीजिए क्रोध के समय में कोई क्रोध आ गया, गुस्सा आ गई, तो उसी गुस्सा के खत्म होते ही साथ वह प्रतिज्ञा तोड़ देना चाहिए। ये नहीं कि आपने गुस्से में कहा कि मैं तेरा खून पी जाऊंगा, तो गुस्सा बाद में तुम्हें खून पीना जरूरी है, दो बोतल उसका। नहीं नहीं, गुस्सा खत्म, भूल जाओ, खून पीना बोला था आपने। पति पत्नी में लड़ाई हो गई, मेरी पत्नी से लड़ाई हो गई एक दिन, मैंने पत्नी से कहा सुन मेरे घर से निकल जा, जा अभी निकल मेरे घर से। पत्नी बोली ठीक है निकल जाऊंगी, वो थोड़ा सा एक और काम बचा वो कर लो फिर निकल जाऊंगी।
मैं पांच मिनट बाद फिर से बोला, मैंने मैं तेरे को बोला था ना मेरे घर से निकल जा, निकल मेरे घर से, अभी इसी वक्त निकल जा मेरे घर से, तू नालायक है। मेरा छोटा सा लड़का वो बोला मम्मी मैं भी आपके साथ जाऊंगा। मम्मी बोली ठीक है तू मेरे साथ चलना भी, चुपचाप एक काम कर, होमवर्क कर अपना, काम कर अपना। फिर मेरे को गुस्सा है, मैंने मैं बोला था तेरे को मेरे घर से निकल जा। पत्नी बोली ठीक है निकल जाऊंगी, ये थोड़ा बर्तन धुल के आ गए तो थोड़ा इसको जमा दूं किचन में, फिर मैं भग जाऊंगी। वो चाय बनाने लगी, चाय पी लो, चाय पी लो, चाय पी लो तुम, फिर मैं चली जाऊंगी। लड़का बोला मम्मी एक बात समझ में नहीं आई, पापा तुम्हें घर से निकालने को तैयार, आप घर से निकलने को तैयार, मैं कह रहा हूं मैं आपके साथ घर जाना चा-, साथ जाना चाहता हूं, आप मुझे ले जाने को भी तैयार, फिर पापा की चाय की चिंता क्यों हो रही तुम्हें? बोले बेटा तू समझेगा नहीं, दो बज गए, दो दो दो, पापा चाय नहीं पियेंगे तो सिर दर्द होने लगेगा। अरे बोले मम्मी सिर दर्द तो होना ही है, आज नहीं तो कल होगा, क्यों टेंशन लेती हो, चलो चले अपन। मम्मी बोले चुप बैठ नालायक, नहीं तमाचा मार दूंगी, बैठ चुपचाप, थप्पड़ मारूंगी, समझता नहीं, अपना होमवर्क कर। बच्चा चुपचाप बैठ गया। पत्नी आई मेरी, चाय रखी मेरे सामने, मैंने चाय पी। चाय पीने के बाद मेरा थोड़ा दिमाग ठीक हुआ, ठंडा हुआ। मैं गया, मैं बोला सुनना सॉरी I love you, गुस्सा करता हूँ तो, तो गुस्से गुस्से में मत गुस्सा हुआ करता हूँ, सॉरी यार जब मैं गुस्सा आता मेरे सामने मत आए कर, मैं तेरे को बोला हूँ ना। लड़का मेरा कभी मम्मी को देखे कभी मेरे को देखे, बोले गड़बड़ क्या है मम्मी, थोड़ी देर पहले पापा घर से निकालने को तैयार थे, अब I love you बोल रहे हैं, चक्कर क्या है? अरे बोले बेटा अगर पापा के घर के ऐसा निकालने से निकल गई होती तो आज तुम ही पैदा नहीं हुआ होता,
बिल्कुल।
ध्यान रखना। अरे ये तो घर का कहानी घर घर की है, कभी सौतन कभी सहेली, ये तो कई बार मुझे निकालने को बोल चुके और कई बार मैं बोलती हाँ निकल जाऊंगी, थोड़ी देर बाद अपने आप ठंडे पड़ जाते हैं। ध्यान रखना, ये है समझदारी। सेवेंथ हाउस में ईगो टकराएगा, सेवेंथ हाउस में मंगल टकराएगा, लेकिन मंगल का प्रभाव, सूर्य का प्रभाव क्षणिक होता है, कुछ दस पंद्रह मिनट आधा घंटे को ही होगा। उस आधा घंटे में आपको गुस्सा आया, आपने सूटकेस उठाया और भग गई, तो कहानी बिगड़ गई, तो गई भैंस।
पानी में।
और अगर आपने उस आधा घंटे को संभाल लिया तो वापस इलू इलू होना है, कुछ नहीं होना है, कुछ नहीं बिगड़ने वाला है। तो ये महत्वपूर्ण बात है इस दाम्पत्य। और दूसरी बात, अब बात आती है संतान को। शुक्र का कारण संतान है, सक शुक्र संतान का कारण है। सेवेंथ में मंगल के साथ में शुक्र की युक्ति बैठ गई, और लड़के की नहीं बैठी तो लड़का, लड़की कितना भी तैयार, लड़का शादी करने को तो, संतान पैदा करने को तैयार नहीं होगा। संतान पैदा करना तो छोड़ो, उसको रूम में तक सोने को तैयार नहीं होगा। लड़की का अगर ऐसी स्थिति बन गई तो लड़की बोलेगी नहीं, हमें संतान संतान पैदा नहीं करना है, हम ऐसे ही अच्छे रहेंगे, अडॉप्ट कर लेंगे बच्चे को। तो ये कारण जो ग्रह के होते हैं, बहुत सारे कारक होते हैं जो एक साथ मिलकर के गोचर में आते हैं। इन चीजों का जानना हमें परम आवश्यक है।
बिल्कुल गुरुजी, इनिशियल टाइम में मतभेद होना समझ में आता है, लेकिन ऐसे कई एग्जाम्पल्स हमारे सामने आए हैं जिन्हें देख के ये लगता है कि 20-20, 25-25 शादी साल की शादी अचानक से लोग तोड़ दे रहे हैं।
हम्म।
वहां पर अचानक से ऐसा ग्रह क्यों खराब हो जाता है, उनके ग्रह में क्या दिक्कत आ जाती है कि इतना पुराना रिश्ता तोड़कर तोड़ दिया जाता है?
देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, शादी कई बार आपने कहा कि शुरुआत तौर में, शुरुआती तौर में दो साल चार साल के अंदर में अगर शादी हुई हो, शादी टूट जाए तो समझ में आता है, लेकिन कई बार बीस-बीस साल बाद शादी टूट गई तो उसके पीछे कारण होता है एक इकलौता कारक होता है शुक्र।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
एक इकलौता कारण शुक्र होता है। अगर लड़की का शुक्र बलिष्ठ है, मतलब पत्नी का शुक्र बलिष्ठ है, तो पति से वह फिजिकली जो चीजें मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती है, वो इसके कारण वो गलत रास्ते पर चली जाती, दोस्ती आदि में चली जाती है और वहां पर जाकर गलत काम करने लगती है। और अगर लड़के का शुक्र बलिष्ठ है, लड़की पत्नी का बलिष्ठ नहीं है, तो वह अन्य महिलाओं के साथ में संपर्क में आ जाएगा।
अगेन ये गोचर का होता है कि ग्रह ने गोचर, आ, बिल्कुल
ग्रह गोचर में आया, बिल्कुल सच बात कह रही हूं, ग्रह गोचर में परिवर्तन होकर आएगा तो ऐसी स्थिति बनती है। तो ऐसी स्थिति में एकमात्र आपको याद रखना चाहिए, अगर ऐसी स्थिति बन रही तो उस समय आपको एक सूत्र को याद रखना है। वो सूत्र है ओम ह्रीं श्री पुष्पदंतनाथ नेन्द्राय नमः, ओम ह्रीं श्री पुष्पदंतनाथ नेन्द्राय नमः, ओम ह्रीं श्री पुष्पदंतनाथ नेन्द्राय नमः। इस मंत्र की आराधना अनवरत रूप से करें तो निश्चित तौर पर घर में ऐसी
आप संपर्क कर सकते हैं। टेलीफोन नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन पर आपको कंटिन्यू दिखाए जा रहे हैं, आप नोट कर लीजिए। प्रोग्राम के बाद भी आप संपर्क कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। गुरुजी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय जिनेंद्र।
Thank you.